नमस्कार साथियों, हमारे चैनल Soldier's Fan यानी Real Hero में आपका स्वागत है। जय हिंद दोस्तों, आज इस वीडियो में जानने का प्रयास करते हैं कि EQUAL MSP के ऊपर क्या होने वाला है और जो Pre 2016 को जो एक्स पे नहीं मिला और MOD ने जो लेटर जारी किया है उसके क्या मीनिंग निकलते हैं। 6 CPC, 7 CPC और OROP, OROP2, इस प्रकार से OROP 3, OROP 4 में क्या-क्या बदलाव हो सकते हैं जो अभी तक नहीं हुए हैं। आइए दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं, आपको मैं दिखा देता हूं कि जो कौन सा लेटर जो था जो MOD की तरफ से जारी हुआ और इसके बाद तरह-तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। दोस्तों ये 18 मई को ये लेटर जारी हुआ मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से। सेपरेट table no 8 इशू के ऊपर जो MOD ने जो अपनी तरफ से सफाई दी और जो पॉइंट रखे और जिस प्रकार से उन्होंने table 8 के पक्ष में अपना बयान दिया, इससे ये जाहिर होता है कि आने वाले समय में जितने भी महंगाई भत्ते, जितने भी allowance बढ़ने वाले हैं, उनके ऊपर अलाउंसेस के ऊपर संकट आ सकती है। तो इस प्रकार से आपने लेटर देखा होगा, आपने समझा होगा और इस प्रकार से आप लेटर से वाकिफ़ हैं। और जो 18 मई 2023 का लेटर है, आइए चलते हैं मेन पॉइंट के ऊपर, क्या मुद्दा है और किस प्रकार से ये इफेक्टेड करेगा और किस प्रकार से ये आपको समझने में आसानी होगी। यहीं पे दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाते हैं और यहाँ पे देखते हैं क्या आप पुराने पेंशनरों को नहीं मिलेगा एक्स पे, MSP और बढ़े हुए भत्तों को फ़ायदा। दोस्तों ये स्टोरी एक्स पे से शुरू होती है और एक्स पे में जिस प्रकार से जो जवान थे उनको 3600 देकर और पोस्ट 2016 के जो जवान हैं उनको 6200 देकर मामला और बढ़ गया।
Pre 2016
दोस्तों यहाँ पे यह है एक्स पे, एक्स पे जैसे भी आप देख रहे हैं, एक्स पे, एक्स पे जो डिप्लोमा होल्डर AICTE के द्वारा डिप्लोमा होल्डर हैं उनको बासठ सौ रुपये मिलता है, लेकिन वहीं पे जो आफ्टर 7 CPC के अनुसार इसमें पोस्ट 2016 के जवानों को बासठ सौ रुपये मिलना शुरू हो गया, लेकिन जो Pre 2016 के जवान हैं उनको 3600 मिल रहा है। और वहीं पे और ये सफाई दी गई है आफ्टर 7 CPC के अनुसार। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और चैनल को शेयर अवश्य करें ताकि सभी लोगों के साथ ये, ये मैसेज साझा हो सके, क्या क्या कयास हो सकते हैं और क्या क्या नहीं हो सकते हैं। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो यहाँ पे एक्स पे, एक्स पे में देख रहे हैं तीन कैटेगरियाँ अब तक बन गई हैं, जो पहले 1400 थी, उसके बाद 3600 और 6200 इस समय फिलहाल ये चल रही हैं। ये 2016 से पहले थी, जो 2006 से 2016 तक के बीच में 1400 थी और अब 2016 के बाद जो अभी OROP 2 के बाद रिवीजन में इनका सिक्सटी थर्टी सिक्स हंड्रेड और सिक्सटी टू हंड्रेड हो चुका है। जो 2016 के पहले से जो चलता आ रहा था उसमें एक्स पे 1400 सबको मिल रहा था, चाहे डिप्लोमा एक्स पे डिप्लोमा हो चाहे एक्स ग्रुप को हो, वो 1400 मिल रहा था। वहीं पे 7CPC के बाद एक्स पे उनको जो एक्स ग्रुप हैं उनको 3600 मिल गया और जो डिप्लोमा होल्डर हैं उनको 6200 मिल गया। लेकिन यहाँ पे 6200 की कहानी दो भागों में बढ़ जाती है, Pre 2016 और पोस्ट 2016 में। यहाँ पे Pre 2016 के जवानों को वही इनके एक्स पे के अनुसार 3600 मिलता है और यहाँ पे 6200 जो 7CPC के अनुसार लागू हो गया तो वो मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे लागू हो गया, लेकिन OROP 2 भी 7CPC के बाद लागू हुआ। लेकिन वहीं पे दोस्तों यहाँ पे 6200 हो गया, लेकिन यहाँ पे सेपरेट Pre 2016 को अलग कर दिया गया, यानी उससे बढ़े हुए, यानी यहाँ पे एक Pre 2016 के पहले के जो जवान हैं उनको 36 के हिसाब से मिलेगा और Pre 2016 के, के बाद के जवान हैं उनको table no 8 यानी table no 8 के अनुसार यानी 6200 मिलेगा। इस प्रकार से दो कैटेगरियां हो गई और इसके ऊपर अभी तक न तो इसके ऊपर केस मेंशन किया गया है और सिर्फ और सिर्फ एक एक्स सर्विसमैन मूवमेंट की तरफ से जो इस लेटर में आगे दिए गए लेटर में जो नोटेड है वही पॉइंट था, एक वही केस था जिसको डिस्पोज हो चुका है। लेकिन वो केस उस रीट के साथ था जो OROP को सही तरह से लागू न किए जाने की वजह से एक्स सर्विसमैन मूवमेंट में OROP का केस लड़ा था। लेकिन उससे हासिल क्या हुआ? कुछ नहीं। कोई फायदा हुआ? कुछ नहीं। कोर्ट ने भी वही सरकार के सब को ही कोर्ट ने भी माना, उसमें कुछ तब्दील नहीं किया।
दलीलों को ही।
सिर्फ और सिर्फ अपने आर्डर में वही कहा था 3 महीने के अंदर जो एरियर पेड करे, लेकिन उसे भी कोर्ट ने आगे कई किश्तों में कर दिया और जो 2 साल में पेड होना था उसे 1 साल के अंदर पेड करने की किस्तें बना दी। वहीं पे दोस्तों अगर अगले बात करें MSP, MSP जो 2000 रुपये पहले थी, 7CPC के बाद 5200 रुपये हुई। अब केस लड़ा जा रहा है EQUAL MSP के ऊपर। EQUAL MSP एक हज़ार आठ, दस हज़ार आठ सौ या पंद्रह हज़ार पाँच सौ हो सकती है, लेकिन इसके ऊपर दिल्ली हाई कोर्ट में अभी केस चल रहा है। केस कब तक प्रोग्रेस होगा, कब तक क्या चलेगा, अभी तक इसका कोई ठिकाना नहीं हो सकता है। हो सके गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट में भी जाए और या उसके बाद पॉलिसियां बने तब जाकर ये इम्प्लीमेंट हो सकता है। लेकिन 6 पीसी में 2000 रुपये MSP थी ऑल रैंक्स के लिए, उसी प्रकार 7CPC में बावन सौ रुपये MSP बनी, वो भी ऑल रैंक्स के लिए बनी। लेकिन सवाल अगर यहाँ पे कंपेयर किया जाता है एक्स पे के हिसाब से, तो एक्स पे में भी एक्स पे जो सिक्स सीपीसी के अंदर था तो एक्स फोर्टीन हंड्रेड और फोर्टीन हंड्रेड था, लेकिन यहाँ पे एक्स पे 7CPC के बाद सिक्सटी टू हंड्रेड हो गया। लेकिन वहीं पे जो 2016 के पहले के जो जवान हैं उनको छोड़ दिया गया, उनको अलग कर दिया गया और वो थर्टी सिक्स हंड्रेड के ऊपर रह गए। वहीं पे सवाल यहाँ पे ये भी आ जाता है, क्या जब से MSP EQUAL MSP लागू होगी तो क्या जो पहले के जवान होंगे उनको 5200 के ऊपर छोड़ दिया जाएगा और उसके बाद जब से लागू होगी तो क्या सबको मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपको ये बता दें, यहाँ पे थोड़ा इस प्रकार से MOD के रवैये से ये साबित हो, ये थोड़ा संदेह पैदा कर देता है सबके मनों में कि नहीं ये MSP भी नहीं मिलने वाली। तो दोस्तों यहाँ पे ये बता दें कि MSP का केस
Voice of ex serviceman society.
लड़ रही है और अपने पेंशन में बढ़ोतरी के लिए लड़ रही है और EQUAL MSP के लिए लड़ रही है। और यहाँ पे दोस्तों इसमें न कोई केस लड़ने वाला है। अगर इसमें अगर कोई Pre 2016 के अगर जवान अगर केस करते हैं तो ये केस जीतेंगे। table no 8 के अनुसार इनको पे मिल जाएगी। जो Pre 2016 के डिप्लोमाधारी हैं AICT के द्वारा, वो अगर वो केस अगर Pre 2016 डिप्लोमा जितने भी जवान हैं वो अगर वो केस करते हैं तो ये केस जीत जाएंगे और उनको 6200 के हिसाब से पे अवश्य होगा। वहीं पे अगर यहाँ पे अगर MSP की बात की जाए तो सरकार आगे नकार सकती है, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन 90% उम्मीद है कि नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे जो EQUAL MSP का केस है
Voice of ex serviceman society.
लड़ रहा है और जो अपने ex-serviceman भाइयों के लिए पेंशन में बढ़ोतरी के लिए लड़ रहा है। वहीं पे OROP 1 और OROP 2 में जो MSP का EQUAL MSP का जो केस है इक्वल सबके लिए इक्वल है और सबके लिए सेपरेट table नहीं बनाई गई है। लेकिन सेपरेट table की जहां तक बात हो जाए, अगर MOD के विचार में आ जाए कि आगे जितने भी OROP लागू होने के बाद आगे भी जितने भी OROP हो सबके लिए सेपरेट table बना दी जाए तो हो सके, या ये भी हो सके जिस प्रकार से जिस रैंक में विसंगतियां पाई गई बाद कोई उनमें कोई अंतर नहीं हुआ, फ़ायदा नहीं हुआ, और जिस प्रकार से table no 8 इंट्रोड्यूस किया गया तो ये भी सवाल खड़े करते हैं सरकार के रवैये के ऊपर कि ये इंट्रोड्यूस table इंट्रोड्यूस करने में कोई अगर थोड़ा भी मौका मिला तो ये कोई भी कोई भी मौका अपने हाथ से MOD गंवाने नहीं देगा। लेकिन यहाँ पे मेन पॉइंट ये है कि हमारा जो EQUAL MSP का केस है ex-serviceman मूवमेंट के हाथ में है और ये ex-serviceman movement ex-serviceman जवानों के लिए लड़ रहा है। जो भी डाउट है उसे आप निकाल दें कि MSP सबके लिए नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे
Voice of ex serviceman society.
आपका केस लड़ रहा है, क्योंकि यहाँ पे ex-serviceman ही EQUAL MSP का केस लड़ रहे हैं और यहाँ पे इस केस में जब ते, जब से 7CPC इंट्रोड्यूस हुआ तब से ये लोग इंतज़ार कर रहे थे कि OROP 2 जैसे ही लागू होगा वैसे ही सबको 6200 के हिसाब से मिलेगा, लेकिन यहाँ पे कुछ उल्टा हो गया। OROP 2 लागू होते ही आपको table no 8 इंट्रोड्यूस कर दिया गया। तो इस प्रकार से दोस्तों आप, आप इतने भ्रम में न रहें कि MSP आपको नहीं मिलेगी, MSP अवश्य आपको मिलेगी और कुछ 5-10% आशंकाएं ज़रूर हो सकती है कि MSP न मिले, क्योंकि MOD अपना मौका हाथ से गंवाने भी नहीं देगी। ओके दोस्तों, धन्यवाद। आप अपना ख्याल रखें, अपने दोस्तों का ख्याल रखें और अपना व्यक्तित्व इस प्रकार विकसित करें कि आपके साथ बच्चे, बुजुर्ग, महिलाएं सेफ महसूस करें। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद।